नमस्कार दर्सको जब हम जीवन में बहुत ही ज़्यादा परसान हो जाते हैं और मंत्रों से टोने टुटके से हमारे काम ना चले तो हमें यंत्रों को शहरा अवश्या लेना चाहिए यंत्रों में देवी द्योताओं के प्रान बसते हैं और इनमें देवी द्योताओं के शक् बनाए जाते हैं एक ताकत बनाए जाते हैं एक यंत्रा बनाए जाते हैं एक यंत्रा के बारे में बताऊंगा जिसे धन दायक यंत्रा बताया जाता है यह बहुत ही प्राचिन यंत्रा है और यह एक ऐसा यंत्रा है अगर आप इससे बना करके धरन कर लेते हैं तो आपकी आपको काइसा बनाना है कब बनाना है के सारे जानकारी इस वीडियो में आค़े बनने विडियो को लायक नहीं किया है तो प्लिट को जरूर कर देना हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना Janeiro खर दूस्टो इस यंद्र को शरुप्रत हम, बिड़ो इस प्रकार से हैं और इस यंद्र को तुलसी की पत्ति के रसकेbar आना है ऑप है तुलसी माता को लचमी कहा जाता है तुलसी जो पत्ति अोते होते हैं और देवी देवत्ताओं को अ लगाए जाते हैं तो तुलसी की पत्ते के रस में आपको इसे बनाना है और किस चीज़ से बनाना है तो आपको कलम तयार करना है वह लेना है बरगत के टहनी का कलम लेना है और इसे आपको साधे कागज पर यह फिर भोज़ पत्र पर बनाना है तुलसी के पत्ते के रस के साथ और इस यंत्रा को बना करके आप इसे ताबीज में भर करके धारान कर सकते हैं ताबीज में धारान करते हैं तो आपकी जिवन में एक नए परिवर्तान आएगा आप उन्हों चायू को प्राप्ता करेंगे जो चायू को आप प्राप्ता करना चाहते हैं आपको धन की ज़रूरत है धन की प्राप्ति होगा आपको नवकरी की ज़रूरत है नवकरी की प्राप्ति होगा यानि कि यंत्रा एक है धन की कामना से इस यंत्रों को पहनेंगे तो धन की प्राप्ति होगा जिस भी कामना को लेकर इस यंत्रा को धारान करेंगे वह आपकी का और हाँ इसके धारान करनेक बाद आपकी जीवन में अताह धन संपती प्राप्ता होना सुरू हो जाएंगे आप जहां भी जाई आपको धन प्राप्ता होना सुरू हो जाएंगे जिस भी कदम जिस भी छेतर में आप कदम रखेंगे वहां पर आपको सफलता मिलेगा धन वैभ से परिपुन्ना बनाएंगे आसा कर्तों के छोटे से जानकारी आपकी जीवन में कल्यानकारी सावित जरूर होंगे बिर्द देखने के लिए धनिवा दर्शको नमस्कार